हे गाईज वलकम टो गवर्मेंट जोब्स ग्यान यूटूब चैनल गाईज आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे NTA IGNU JAT Admit Card 2030 की लेटेस्ट अपडेट के बारे में जी हाँ दोस्तो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने IGNU के जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस के Admit Card रिलीज कर दिये हैं कैसे कब और कहां से आप अपने Admit Card डाउनलोड कर सकते हो इसकी पूरी जानकारे हम आपको इस वीडियो में Step by Step देंगे बस आपको इस वीडियो को स्किप के बिना सुरू से लेकर एंड तक देखना है उसके बाद वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेर कर दे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर ले तो गाईज बिना कोई वक्त गवाए चलिए सुरू करते हैं आपको इस वीडियो के डिस्किप्शन बॉक्स में हमारी वेबसाइट ind-sरकारी नौकरी.in के स्पेज का लिंक मिल जाएगा यहाँ पर आपको इस एड्मिट कार्ड के रिगारिंग फूरी डिटेल परवाइड करा दी गई है इंद्रा कानी नेशनल ओपन युनिवरस्टी इगनू ने कुछ दिनों पहले जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट जे एटी की पोस्ट के लिए 200 वेकेंसीज का नोटिफिकेशन निलीज किया था सिलेक्षन यहां पर आपका रिटन एक्जाम, स्किल टेस्ट, टाइप टेस्ट, डोक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एक्जामिनेशन के आधार पर होगा जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के पोस्ट पर टेट्स के अगर बात करें तो इस पोस्ट पर भरती के लिए कैनिडेट से आवेदन पत्र 22 मार्च 2023 से 20 अपरेज 2030 के बीच में एक्सेप्ट के गए थे आप यहां पर आपका एक्जाम कंड़क्ट होने जा रहा है वो आपका 31 जुलाई 2030 को कंड़क्ट होगा जी हां दोस्तो आपका इगनू जुनियर अशिस्टेंट कंड़क्ट का एक्जाम 31 जुलाई 2030 को कंड़क्ट होने जा रहा है एडमिट कार्ड आप अपना एक्जाम कंड़क्ट होने के एक या दो दिन पहरे डाउनलोड कर सकते हो NTA की ओफिसल वेबसाइट से आपको इस पेज को नीचे स्कोल डाउन करना है इंपोर्टेंट लिंक सेक्शन में आकर इगनू जुनियर अशिस्टेंट कंड़क्ट आपको इस लिंक पर किलिक कर देना है उसके बाद आपके सामने यहाँ पर इगनू का जी हाँ दोस्तो नेशनल टेस्टिंग एजनसी में इगनू का ये ओफिसल पोर्टल पुल जाएगा यहाँ पर आपको आपके एडमिट कार्ड का लिंक एक्टिव कर दिया जाएगा एक्जाम कंडेक्ट होने की एक या दो दिन पहले आपको यहाँ पर आपका लिंक एक्टिव कर दिया जाएगा उस पर किलिक करके आप अपना एडमिट कार्ड नाउनलोड कर सकती हो आपके admit card के link पर click करके आपके सामने कुछ इस तरह से interface कुलेगा यहाँ पर आपको अपना application number एंटर करना है, date of birth select कर लेनी है पहले day select करना है, फिर month और फिर year उसके बाद आपको यह capture code यहाँ पर fill करना है और फिर आपको submit button पर click कर देना है उसके बाद आपका admit card आपके computer या फिर mobile के screen पर कुछ इस तरह से so होगा इसमें आपको सभी details provide करा दी जाएगी जैसे कि क्या reporting time है, किस time से किस time तक आपका exam conduct होगा, किस date में आपका exam conduct होगा किस venue पर आपका exam conduct होगा किन-किन चीजों को आप exam में carry कर सकते हो सभी general instructions और guidelines आपको आपके exam से later इस admit card में provide करा दी जाएगी यहाँ से आपको अपने admit card का एक hard copy print out भी ले लेना है, future use के लिए, future reference के लिए और उसके साथ आपको exam में participate करना है admit card के hard copy print out के साथ साथ ही आपके पास आपका एक valid photo पहचान पत्र भी होना चाहिए जैसे कि कोई pen card, आधार card, driving license या फिर passport इन दो documents के साथ आपको exam में participate करना है इगनू के junior assistant come type is quiz post के exam के लिए exam की date का official notification इलीज हो चुका है आप हमारी website के इसी page पर exam date official notice इस link पर किलिक करके या फिर आप ntkis official website से भी अपने exam date का official notification चेक आउट कर सकती हो आपको यहाँ पर उपर ही schedule for इंद्रा गाजी national open university इगनू recruitment of junior assistant come type is JAT 2030 का link दिया गया है इस link पर किलिक कर देना है उतके बाद आपके सामने यहाँ पर exam date का official notice ओपन हो जाएगा यहाँ से आप check out कर सकते हो आपका junior assistant come type is JAT का exam 31 जुलाई 2030 को conduct होने जा रहा है इस exam में participate करने के लिए आपको अपना admit card download कर लेना है admit card आपका exam conduct होने के एक या दो दिन पहले official website पर release कर दिया जाएगा recruitment.nta.nic.in आपको इस लिंक पर किलिक कर देना है अपने internet browser के address बार पर उसके बाद आपके सामने यहाँ पर NTA का यह official portal कुल जाएगा यहाँ पर आपको igno recruitment examination 2030 for junior assistant come type is JAT इस लिंक पर किलिक कर देना है उसके बाद आपके सामने यही portal open हो जाएगा यहाँ पर आपको आपके admit card का link active कर दिया जाएगा जिस पर किलिक करके आप अपना admit card डाउनलोड कर सकते हो तो यहाँ से अगर आपको आपके admit card या फिर exam selected कोई query है तो आप info numbers पर call करके अपनी query sort out कर सकते हो या फिर इस email ID पर अपनी email send करके आप अपनी query का sort out यहाँ से ले सकते हो जी हाँ दोस्तो ऐसे आप अपना NTA IGNU junior assistant come type it JAT का admit card डाउनलोड कर सकते हो आज किस वीडियो में बसी दना ही I hope यह वीडियो आपका पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इसे like और share करे चैनल पर नए हो तो इसे subscribe कर ले thanks for watching